सबापती महुदे, आपने मुझे बजट में बोलने का मौकर दिया, मैं आपको धन्यवाद देना चाहती हूँ हमारा देश किसान प्रधान और कृशी प्रधान देश है अगर हमारे किसान और युवाओं का भविशर सुनिश्चत नहीं कर पा रहे हम तो मैं समझती हूँ कही ना कही हम सब अपने फर्ध से डगमगा रहे हैं जहां वित मंत्री ने नौ प्रत्मिक्ताव की बात करी और कृशी को जहां पहला स्थान दिया गया वही मैं वित मंत्री से पूछना चाहती हूँ की कृशी ग्रामीन अर्थरवस्ता की विद्धी धर क्या है जहां यह कहा गया था कि 2024 तक आप किसान की आए दुगनी कर देंगे 22 तक किसान की आए दुगनी कर देंगे और जहां MSV का वादा किया गया था तो मैं पूछना चाहूंगी कृशी मंत्री से कि आज अग्रिकल्चरल इंफ्रास्रक्टर में कितना बजट या सरकार दुवारा दिया जा रहा है यूपी को इस बजट के तहट क्या मिला है क्या एक भी मंडी पिछले दस सालों में उत्तर पदेश में बनी है और किसान की जरुत मंद जैसी चीजों पर क्या यह सरकार ने कोई भी जीस्टी माफ करी है या खाद में सबस्री देने में आज सरकार कायम रह पाई है और जहां खुद पनार मंत्री आये थे उत्तर पदेश में विधानसबा चुनाव में और उन्हें वादा किया था उत्तर पदेश की जनता को उत्तर पदेश के लोगों को कि वो आवारा मवेशियों की समस्या से किसानों को हल दिलाएंगे निजात दिलाएंगे तो क्या इस आवारा पश्यों की जो समस्या है जिसकी वजे से आज हमारा देश चौकिदार बन गया है रात भर सो नहीं पा रहा है तो क्या कोई प्रावधान बजेत में रखा गया है इस हमस्या को लेके इसी के साथ जा किसान अंदोलन में लगबख 700 किसानों ने अपनी जान गवाई जा उत्तर बदेश में भी लखीमपूर खीरी में जा किसानों को रौदा गया मंत्री जी के बेटो दोरा हम पूछना चाहते हैं सरकार में इस सरकार से कि जाद जो 2014 से 22 तफ लगबख 1 लाख किसानों ने अत्मत्या की है तो हम वित मंत्री से पूछना चाहते हैं कि पधान मंत्री फसल वीमा योजना के तहट कुल किसान लाब कितना मिला है और कहीं इसमें गिरावट आई है तो कितनी गिरावट आई है यह सरकार लगादार एक दशक से किसानों की अवहिलना कर रही है गाउं की अर्थवेवस्था पूरी तरह चर्मरा गई है और इसकी एक बड़ी वज़े महिंगाई है और जहां मंडरेगा में इस सरकार ने 89,000 करोड का बज़ेट दिया है तो हमारी मांग है कि कम से कम 100 दिन की वेज़ेज मंडरेगा के तहट लोगों को सुनश्चित करी जाए और लगबग 20 प्रतिशत मंडरेगा का बज़ेट बढ़ाया जाए इसी के साथ शिक्षा बज़ेट में भी लगातार हमारा घट रहा है जहां यह केवल आज धाई प्रतिशत है और टोटल बज़ेट स्पेंडिंग आलोकेशन और जहां यूनिस्को नों यह बेंश्मार्ग दिया है कि लगबग यह चार से छे प्रतिशत तक होना चाहिए वही यूजीसी के फ़न्स लगातार घटाए जा रहे है और इसको लगबग इस बार साथ से एकसथ प्रतिशत घटा दिया गया है जा हम बात करते हैं सस्ती और अच्छी शिक्षा की वहीं ये सरकार लगातार शिक्षा बजट में बजट जो कम कर रही है तो मैं समझती हूँ इनकी नियत कहीं साफ नहीं है मन्शा कहीं सही नहीं है हमारे देश के युवाओं के और स्टूडन्स के प्रति वहीं आज हमारे देश का युवा निराश है जहां निराशा संभव को भी असंभव बना देती है तो मैं समझती हूँ जो वादे किये गए थे जो रोजगार को लेके सरकार पूरी तरह इसमें विफल रही है और लगातार बेरोजगारी दर बढ़ रहा है जहां आज है बेरोजगारी दर 9.2 पतिशत है और जहां महिलाओ का बेरोजगारी दर 18.5 पतिशत है तो मैं समझती हूँ लगातार युवाओ का मनोबल गिराने का काम इस सरकार ने किया है और अगनी वी जैसे योजणार राके इस सरकार ने नौजवानों का, युवाओं का, इस देश की पतिश्था का सम्मान गिराने का काम किया है जो सरकार शोशल जस्टिस की बात करती है लेकिन आज भी यह सरकार जातीकर जनगरना से अपना मूँ मोड रही है जहाँ अनुसुचित जाती जन जाती पर होने वाले अपराद लगातार बढ़ रहे हैं और उत्तर पदेश में यह अपराद नमबर वन पर है और साथ ही महलाओं के साथ जगन अपरदाद लगातार बढ़ रहे हैं उत्तरपदेश आज इसमें भी टॉप लिस्ट पर है तो मैं पूछना चाहती हूं कि महलाओं को सुरक्षा को लेकर ये सरकार क्या कर रही है और जहां उत्तरपदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार ने 1090 जैसी सेवाई चलाकर हमने अपनी माताओं बेहनों बेटियों को सम्मान दिलाने का उनका हग दिलाने का काम किया था तो इस बजट में क्या प्रवधान रखा गया है महलाओं की सुरक्षा को लेकर वही आज अगर सुरक्षा की बात करें तो लगबक 1.9% of GDP आज का खर्चा बजट दे रही है स्वास के स्वास के लिए Speaker Mohadae, there is no focus agenda for the healthcare of the country. Irrespective of the fact, we are speaking about India being the first largest economy and moving towards the third largest economy. And if we see the fast growing population of the country, so 1.9% of the budget is very less for the health services of the country. Sir, decision to exempt three cancer drugs is a welcome move by the finance minister but it is a very small step in the right direction Sir, ma'am, हमारे उत्तरपदेश में, लखनों में एक cancer institute जिसमें लखबग एक हजार करोड रुपे लगे हैं, वो तयार है लेकिन ना केंद्र की सरकार, ना स्टेट की सरकार ये सुनिश्यत कर रही है कि सुचारू रूप से वो cancer institute चल सके क्यूंकि cancer के cases लगातार देश में बढ़ रहे हैं और मेरा मानना है कि अगर ये cancer institute सही डंग से सरकार चला लेती है तो सस्ता इलाज हम अपने देशवासियों को दे पाएंगे Ma'am, there is a massive gap between the demand and supply in the healthcare center, in the healthcare infrastructure the doctors, the nurses, the technicians, इन सब की बहुत भारी कमी है और जो बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं और जो बड़ी-बड़ी बाते कर रहे हैं कि हमने बहुत बड़े-बड़े aims बना लिये हैं, medical colleges बना लिये हैं लेकिन 100% तरीके से कोई भी medical college या aims उचारू रूप से प्रदेश में नहीं चल पा रहे हैं क्योंकि भारी doctors की कमी है, nurses की कमी है, technicians की कमी है इसी के साथ जो teaching faculty में भी भारी teachers की कमी है जो सरकार proportion के बारे में बात कर रही थी जो भारत को anemia मुख बराने के बारे में बात कर रही थी तो मैं उनसे कहना चाहूंगे कि आप सभी अपने वादों में विफल हुए है आपने जो वादे करे थे लोगों को आपने सारे वादे जनता के साथ वादों को तोड़ने का काम किया है जहां आप GDP की बात करते हैं, जहां आप third economy की बात करते हैं हमको महंगाई बांधने की बात करनी है, हमको इलाज, मुफ्ट और सस्ता दलाने की बात करनी है और जो capital expenditure की आप बात कर रहे हैं, तो मैं समझती उसमें भी समय सीमा ते होनी चाहें कि infrastructure के जो भी projects बन रहे हैं, उनकी समय सीमा निर्धारित हो क्योंकि यह tax का मनी है, यह जनता का पैसा है माम, two minutes I will take, माम यह जनता का पैसा है और इसे सही धंग से सिमाल करने के लिए हम साब प्रतिबद है माम इसी के साथ मैं कहना चाहूंगी कि reformation and revolution, reformative and revolutionary changes can come in the country even after 11 years but the dedication and concentration is required from the government nothing can alter the past but responsible behavior by the government and I am not playing a blame game here I am saying a responsible behavior is the behavior in which we are responding to the present situation and if the government plays a responsible behavior then formative changes can come in the country thank you speakers